Hello friends, मैं Keshav Kumar Dev Medical Classes के इस नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे fluid and electrolyte imbalance के बारे में। वीडियो शुरू करें उससे पहले हम लोग जान लेते हैं आईवी fluid क्या होता है। आईवी fluid को हम लोग इंट्रावेनस fluid भी कहते हैं। तो आईवी fluid का डिफिनीशन होता है intravenous fluid are liquids given to replace water, sugar, salt and other electrolytes that might patient need if they are ill और हैविंग एन ऑपरेशन। यानी इंट्रावेनस fluid को बॉडी में वाटर, शुगर, सॉल्ट और अदर electrolyte जैसे सोडियम, पोटासियम, कैल्शियम को रिप्लेस करने के लिए दिया जाता है। और दिया कब जाता है? जब पेशेंट बीमार हो या फिर ऑपरेशन के लिए जा रहे हों या फिर ऑपरेशन हो चुका हो। तो आईवी fluid का यूज क्या-क्या है? आईवी fluid का फर्स्ट यूज है डिहाइड्रेशन के केस में। सेकेंड यूज है electrolyte imbalance, यानी सोडियम, पोटासियम, कैल्शियम जो इलेक्ट्रोलाइट्स पाए जाते हैं वो बॉडी में इम्बैलेंस हो चुके हैं। और थर्ड है एसिड बेस इम्बैलेंस के केस में। इन तीन केस में आईवी fluid का यूज करते हैं और भी अदर केसेस में करते हैं, वो आगे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट है fluid found in our body, यानी हमारे शरीर में कौन-कौन से fluid पाए जाते हैं। तो हमारे शरीर में दो तरह से fluid पाए जाते हैं। एक fluid पाए जाते हैं जो हमारे सेल के अंदर होते हैं और एक fluid पाए जाते हैं जो हमारे सेल के बाहर होते हैं। तो जो सेल के अंदर होते हैं उनको कहते हैं इंट्रासेलुलर fluid, इसको शॉर्ट में आईसीएफ बोलते हैं, fluid found inside our cell. और जो सेल के बाहर होते हैं उनको कहते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर fluid, इसको शॉर्ट में ईसीएफ बोलते हैं, fluid found outside our cell. तो जो आउटसाइड fluid पाए जाते हैं उनका भी तीन प्रकार होता है। पहला होता है इंट्रावैस्कुलर fluid जो प्लाज्मा होता है। दूसरा होता है इंटरस्टेटियल fluid, जो हमारे सेल के बाहर जो fluid पाए जाते हैं उनको इंट्रास्टेटियल fluid कहते हैं, और जो सेल के अंदर पाए जाते हैं उनको इंट्रासेलुलर कहते हैं। और थर्ड होता है ट्रांससेलुलर fluid, जैसे कि हमारा स्पाइनल fluid और जॉइंट के अंदर fluid पाए जाते हैं उन सबको ट्रांससेलुलर fluid कहते हैं। वीडियो आगे अच्छे से समझ में आए उसके लिए एक दो टर्म हम लोग और देखते हैं। पहला है osmosis. What is osmosis? तो osmosis is the movement of water molecule from a region of higher concentration to a region of lower concentration through a semi permeable membrane. यानी कि osmosis जो है जिसमें वाटर मॉलिक्यूल का मूवमेंट होता है हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर, या फिर कह सकते हैं कि लो सॉलिड्स वाले मीडियम से हाई सॉलिड्स वाले मीडियम में वाटर का मूवमेंट होता है। नेक्स्ट टर्म है osmolarity. Osmolarity का मतलब होता है number of solid particles पर 1 लीटर ऑफ सॉल्वेंट, यानी 1 लीटर सॉल्वेंट में जितना सॉलिड पार्टिकल्स पाया जाएगा वही उसका osmolarity होगा। ठीक है, यानी अगर हाई osmolarity है तो उसमें सॉलिड पार्टिकल्स हाई होगा, यानी ज़्यादा नंबर में होगा। और किसी सॉल्यूशन का अगर osmolarity लो है तो उसमें सॉलिड पार्टिकल्स का नंबर कम होगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं कि ब्लड का ऑस्मोलिटी कितना होता है। तो osmolarity of blood 275 से 299 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर होता है। और फिजियोलॉजिकल ब्लड ऑस्मोलिटी की बात करें तो इसको हम लोग 250 से लेकर 315 मिली ऑस्मोल पर लीटर के बीच में रखते हैं। मिली ऑस्मोल या मिली इक्विवेलेंट भी कह सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे टाइप ऑफ fluid. तो ऑस्मोलिटी के बेसिस पे fluid को तीन टाइप में बांटा गया है, hypotonic, isotonic और hypertonic fluid. पहले हम लोग hypotonic fluid को देखेंगे। hypotonic fluid का ऑस्मोलिटी 250 मिली ऑस्मोल से कम होता है। Lower osmolarity than the blood, यानी हमारे ब्लड का जो ऑस्मोलिटी होता है उससे भी कम hypotonic fluid का ऑस्मोलिटी होता है। अब चूंकि ऑस्मोलिटी लोअर है तो लोअर सॉलिड कंसंट्रेशन भी होगा। नेक्स्ट है osmosis causes water to move from extracellular space to intracellular space. Hypotonic fluid का osmosis ब्लड से कम होता है तो एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस से fluid कहाँ मूव करेगा, इंट्रासेलुलर स्पेस में मूव करेगा, जिसके कारण हमारा सेल क्या होगा, स्वेल करेगा, बॉडी का सेल स्वेल करेगा यानी फूल जाएगा। They cause cell to swell because fluid is leaving ECF and going to ICF. हमारा सेल स्वेल कर जाएगा क्योंकि extra cellular fluid intracellular fluid में मूव करेगा। This can lead to brain swelling. इसके कारण हमारे ब्रेन में स्वेलिंग भी हो सकता है। अब हम लोग देख लेते हैं example of hypertonic fluid. 0.45% NS, जिसको हम लोग हाफ NS बोलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है 0.225% NS, जिसको हम लोग one by four N S बोलते हैं। अगला एग्जाम्पल है 0.33% NS, जिसको हम लोग one by three N S भी बोलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है 2.5% डेक्सट्रोज। तो ये सब hypotonic fluid के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट टाइप है isotonic fluid. Isotonic fluid का ऑस्मोलिटी 250 से 315 मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है ये, यानी 250 से 315 होता है, जो कि हमारे ब्लड के ऑस्मोलिटी से, यानी हमारे ब्लड का जो ऑस्मोलिटी होता है वही isotonic fluid का भी ऑस्मोलिटी होता है। तो चूंकि दोनों का ऑस्मोलिटी सेम होता है इसलिए equal transfer of water not affecting the cell, इसीलिए यह सेल को अफेक्ट नहीं करेगा, ना तो हमारा सेल फूलेगा ना ही सिकुड़ेगा, ना तो हमारा सेल स्वेल करेगा ना ही श्रिंक करेगा। तो इसको चढ़ाने का फ़ायदा क्या है, तो it expand extra cellular fluid volume, यानी एक्स्ट्रा सेलुलर fluid का जो वॉल्यूम है उसको यह इंक्रीज करेगा, यानी हमारे प्लाज्मा को इंक्रीज करेगा। तो सवाल यह आता है कि प्लाज्मा को इंक्रीज करने की ज़रूरत क्या है, यानी एक्स्ट्रा सेलुलर fluid को एक्सपेंड करने की ज़रूरत क्या है।
तो ज़रूरत इसलिए है, कुछ केसेस में हमारा एक्स्ट्रा सेलुलर fluid का लॉस होता है, जैसे कि वोमिटिंग के केस में, डायरिया के केस में, हाइपोवोलेमिक शॉक के केस में, बर्न्स के केस में और सर्जरी के पहले भी इसको चढ़ाया जाता है, क्योंकि सर्जरी के दौरान हमारा fluid का लॉस होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर fluid का लॉस होता है। अब हम लोग isotonic fluid का एग्जाम्पल देखते हैं। तो isotonic fluid का एग्जाम्पल है पॉइंट नाइन परसेंट एन एस, जिसको हम लोग नॉर्मल सलाइन भी बोलते हैं, आर एल यानी रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन और डेक्सट्रोज फाइव परसेंट भी isotonic fluid का एक एग्जाम्पल है। नोट में एक बात नोटिस कर लें आप लोग, नोट कर लें, N S is the only fluid which can be administer with blood, यानी ब्लड के साथ अगर किसी fluid को चढ़ाया जा सकता है तो वह सिर्फ और सिर्फ एन एस है, यानी नॉर्मल सलाइन है। नेक्स्ट टाइप है hypertonic fluid. Hypertonic fluid का ऑस्मोलरिटी तीन सौ पंद्रह से ज़्यादा होता है, higher osmolarity than the blood, यानी कि हमारे ब्लड के ऑस्मोलरिटी से भी ज़्यादा होता है hypertonic fluid का ऑस्मोलरिटी। और चूँकि ऑस्मोलरिटी ज़्यादा होता है तो सॉलिड भी ज़्यादा पाया जाएगा, हाई सॉलिड कंसंट्रेशन, ठीक है। अब चूँकि ऑस्मोलरिटी ज़्यादा होता है तो osmosis causes water to move from intracellular space to extracellular space, यानी कि जो हमारा fluid होगा वो क्या करेगा, तो fluid होगा जो हमारे सेल को में जो पहले से fluid होगा उसको बाहर निकालेगा, यानी हमारे सेल में जो पहले से fluid पाया जाता है उसको बाहर, यानी इंट्रासेलुलर fluid को बाहर निकाल के एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में ले जाएगा, ठीक है। तो इसके कारण क्या होगा, इसके कारण हमारा सेल जो है श्रिंक करेगा, यानी सिकुड़ेगा। तो they cause cell to shrink because fluid is leaving intracellular space and going to extracellular space, यानी हमारा सेल श्रिंक करेगा क्योंकि fluid मूव कर रहा है इंट्रासेलुलर स्पेस से एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में। नेक्स्ट है कि hypertonic fluid बेनिफिशियल क्यों है, तो बेनिफिशियल कुछ केसेस में है, जैसे ब्रेन स्वेलिंग, यानी हमारे ब्रेन में स्वेलिंग है उस केस में इसको चढ़ाया जाता है ताकि स्वेलिंग खत्म हो। दूसरा है हाइपोनेट्रीमिया के केस में भी इसको चढ़ाया जाता है और बर्न वाले केस में भी इसको चढ़ाया जाता है hypertonic fluid को। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। तो पहला एग्जाम्पल है थ्री परसेंट एन एस, दूसरा है डेक्सट्रोज टेन परसेंट, थर्ड है five percent dextrose plus point nine percent N S यानी नॉर्मल सलाइन, और फोर्थ एग्जाम्पल है फाइव परसेंट डेक्सट्रोज के साथ point four five percent N S. अब हम लोग hypotonic, isotonic और hypertonic fluid को समराइज कर लेते हैं। तो ऑस्मोलरिटी की बात करें तो hypotonic fluid का ऑस्मोलरिटी दो सौ पचास से कम होता है, isotonic का दो सौ पचास से तीन सौ पंद्रह होता है और hypertonic fluid का ऑस्मोलरिटी तीन सौ पंद्रह से ज़्यादा होता है।
अगर ब्लड के साथ कंपैरिजन करें तो hypotonic fluid का ऑस्मोलिटी ब्लड से कम होता है, isotonic का ब्लड के बराबर होता है और hypertonic का ब्लड से ज़्यादा होता है। और जब यह तीनों fluid को एक एक करके बॉडी में चढ़ाएंगे तो क्या होगा? तो पहले केस में यानी hypotonic के केस में fluid जो है एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस से मूव करेगा इंट्रासेलुलर स्पेस में। isotonic fluid कोई मूवमेंट नहीं होगा और hypertonic fluid के केस में इंट्रासेलुलर स्पेस से जो fluid है मूव करेगा एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में। नेक्स्ट है सेल के साथ क्या होगा? तो जब हम लोग hypotonic fluid को चढ़ाएंगे तो सेल हमारा स्वेल करेगा। isotonic fluid को चढ़ाएंगे तो सेल के साथ कोई चेंज नहीं होगा, हमारे बॉडी में जो सेल पाया जाता है। और hypertonic fluid को चढ़ाएंगे तो हमारे बॉडी का सेल श्रिंक करेगा यानी सिकुड़ जाएगा। नेक्स्ट है यूज क्या क्या है? तो isotonic के केस में vomiting, diarrhoea, hypovolemic shock, burns और सर्जरी के दौरान चढ़ाया जाता है। और hypertonic fluid को ब्रेन स्वेलिंग, हाइपोनेट्रीमिया, बर्न्स के केस में चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग कुछ fluid की ऑस्मोलिटी देख लेते हैं और ऑस्मोलिटी के साथ साथ tonicity भी देख लेंगे। तो नॉर्मल सलाइन का ऑस्मोलिटी 308 मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है, चूँकि 308 है इसीलिए isotonic होगा। नेक्स्ट है point four five percent N S यानी हाफ एन एस, तो इसका ऑस्मोलिटी 115 मिली ऑस्मोल पर लीटर होगा और यह hypotonic fluid होगा। नेक्स्ट है 2.5% डेक्सट्रोज, इसका ऑस्मोलिटी 127 मिली ऑस्मोल पर लीटर होगा जो कि hypotonic fluid होगा। नेक्स्ट है आर एल यानी रिंगर लैक्टेट, इसका ऑस्मोलिटी 273 मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है जो कि isotonic fluid है। नेक्स्ट है डेक्सट्रोज 5%, इसका ऑस्मोलिटी दो सौ चौवन मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है जो कि isotonic fluid है, लेकिन हमारे बॉडी में यह hypotonic fluid की तरह काम करता है, इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है 5% डेक्सट्रोज इन एन एस यानी जिसको हम लोग DNS कहते हैं, इसका ऑस्मोलिटी पाँच सौ बासठ मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है जो कि hypertonic fluid है। नेक्स्ट है 5% डेक्सट्रोज इन आर एल, इसका ऑस्मोलिटी 527 मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है जो कि hypertonic fluid है। नेक्स्ट है 5% डेक्सट्रोज इन हाफ एन एस, तो इसका ऑस्मोलिटी 408 होता है जो कि hypertonic fluid है। नेक्स्ट है डेक्सट्रोज 2.5% इन हाफ एन एस, तो इसका ऑस्मोलिटी दो सौ इक्यासी मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है जो कि isotonic fluid है। तो दोस्तों वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे वीडियोज़ को जितने भी लोग देखते हैं बहुत कम लोगों ने सब्सक्राइब किया है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहें हमारे साथ। है।